तब नचिकेता बोले, मदनमोहन तरुण के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित। तब नचिकेता बोले, पिता, नहीं है आपके पास दुग्धवती गौशालाओं की कमी। श्रेष्ठ से श्रेष्ठतम प्रजातियों की दुग्धवती गायों का विशाल भंडारण है आपके पास। फिर भी यह दान ऐसी गायों का जिनकी शिथिल हो चुकी है काया, अस्थि मात्र है जिनका तन, सूख चुके हैं जिनके स्तन, जो है करीब करीब मरणासन्न, यह कैसा गोदान? पिताश्री, यह कैसा है, कैसा है यह दान? पिता, यह दान नहीं विसर्जन है, बुहारन है अनावश्यक का। पिता, यज्ञ की अग्नि को अर्पित घृत हवन है, किंतु चिता की अग्नि को समर्पित घृत शरीर शवदाह है। यज्ञ की अग्नि को अर्पित घृत हवन है, किंतु चिता की अग्नि को समर्पित मृत शरीर शवदाह है। देवता पर अर्पित पुष्प पूजा है, देवता का सम्मान है, उसे चढ़ाया जाता है मस्तक पर मानकर आशीर्वाद, किंतु शव पर चढ़ाया जाए चढ़ाया पुष्प नहीं रखता कोई भूल कर भी अपने घर में या अपने आसपास, अन्यथा वह बन जाता है मृत्यु का आवाहन। गंगा में प्रवाहित पुष्प पूजा है, किंतु गंगा में प्रवाहित शव क्रंदन है, आर्तनाद है। दान जिस भाव से हो, जैसी भी वस्तु का किया जाता है, दाता के पास वह वैसा ही लौट आता है। पिता, नहीं है दान के योग्य ये वृद्धा मरणासन्न गायें, नहीं ला पाएंगी ये कुशल क्षेम, बन सकती हैं ये अमंगल का कारण। पिता, इन्हें ब्राह्मण स्वीकार लेंगे आपके शाप के भय से, किंतु छोड़ देंगे इन्हें मार्ग में ही, किसी सघन वन में। नियति होगी इनकी एकमात्र, बनेंगी ये पशुओं का आहार। नहीं पिता नहीं, नहीं है यह आप जैसे महान ऋषि के उपयुक्त व्यवहार। क्रुद्ध हो गए ऋषि उद्दालक अपने पुत्र की कठो कठोर वाणी से। धधक उठा उनका मानस आक्रोश के उत्ताप से बोले, पुत्र है तो मेरा, पिता नहीं। शिष्यत्व की अवस्था है तुम्हारी, गुरुत्व की नहीं। अपना होकर भी करता है परायों सी बात। जीवित हूं मैं, सज्ञान हूं मैं, पर करता है मुझ पर तू गीत सी घात।
और बोलते बोलते आवेश में ऋषि भूल गए यज्ञ आहुति, गोदान और सारा परिवेश। वाणी बनकर अभिशाप छूट गई वाणसी। बोले देखते हुए किशोर नचिकेता की ओर धधकती दृष्टि से, जा तू यमलोक, अब वही होगा तेरा आवास। सुनकर यह कठोर वाणी, तनिक देर स्तब्ध रह गया नचिकेता। देखता रह गया कुछ देर पिता की ओर, फिर बोला, पिता, मुक्त करता हूँ मैं आपको अब इस शरीर की अनावश्यक। पिता, मुक्त करता हूँ मैं अपने आप को अब इस शरीर की अनावश्यक परिधि से। मुक्त करता हूँ मैं स्वयं को समस्त बंधनों के, संबंधों के बंधन से और आरंभ करता हूँ अपनी नई यात्रा पृथ्वी से शून्य की ओर। और ज्योति स्वरूप नचिकेता तिरोहित हो गया मानस लोक की अनंतता में और पार करने लगा एक के बाद एक कई लोक और पहुंचा ऐसे लोक में जहां न था अंधकार, न था प्रकाश, न था दिन, न थी रात, न था सूर्य, न थे चंद्र या कोई और ग्रह नक्षत्र, न था दृश्य न था अदृश्य, समरस था सब कुछ। यह था ऊर्ध्वस्थित मनोलोक, जहां नचिकेता ने वह सब घटित होते हुए देखा जिसे नहीं था संभव देखना पार्थिव आंखों से। देखा उसने यहाँ सृष्टि, सृष्टा, जीवन, मृत्यु का तादात्म्य। जिस प्रकार जीवन है एक स्थिति शरीर की, मृत्यु भी है एक स्थिति अशरीर की। नहीं है इस यात्रा की कोई समाप्ति, है यह सतत विद्यमान, किंतु नहीं है सबके लिए संभव पाना इसकी पहचान। हवा एक ही है, किंतु वह सर्वत्र विद्यमान है। कहीं समरस है, कहीं है आंधी तूफान। पूर्णता में भी जो रह जाती है थोड़ी जगह खाली, उसी जिज्ञासा में है उसका अधिवास। शून्यता के इस अनंत विस्तार में जो भी लगता है अज्ञेय, वही है, वही है इस सृष्टि का सार।